हेलो दोस्तों, इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा तीन ऐसी एप्लीकेशंस जो फ़ोटो इन्हेंस बनाने में बहुत आपको मदद करेगी, जो मतलब आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा और गूगल पर भी मिल जाएगा। सबसे पहले नंबर पर जो है Remini apps है, जो मतलब बहुत सारे आप लोगों को मालूम भी है, मतलब कि एकदम इजी यूज़ करने में बहुत ही सिंपल तरीके का एप्लीकेशंस है। और इसमें थोड़ा सा क्या है कि आपको नेट के थ्रू ही आप फ़ोटो को इन्हेंस कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा ये एप्लीकेशन खोलेंगे तो इसका जो स्क्रीनशॉट जो है देख सकते हैं कि किस तरीके से मतलब आप इसमें फ़ोटो को किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं ये पर मैं आपको प्ले स्टोर पर दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं बहुत ही यूज़ करना बहुत ही सिंपल तरीके का एप्लीकेशन है दोस्तों। देख सकते हैं कि मैं आपको सिंपली अभी जैसा ये देख सकते हैं इसका रेटिंग भी बहुत अच्छा है। और यहाँ देख सकते हैं कि प्ले स्टोर पर अब जाके डायरेक्ट सिंपल मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद सीधा गैलरी पे ले जाएगा। देख सकते हैं कि गैलरी पे ले जाने के बाद देख सकते हैं कि आपको कुछ नहीं करना है, कोई भी पिक्चर अपनी गैलरी से आप उठा लीजिए। मैं एक पुराना फ़ोटो यहाँ से उठा लेता हूँ, जो मतलब देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो नीचे इन्हेंस करके है, बस इसको आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं जैसे ही इसको क्लिक करेंगे तो मतलब इसका जो है वो पिक्सल वगैरह सब ये सब एडिट करेगा। मतलब कि एडिट करने के बाद देख सकते हैं कि डायरेक्ट रिजल्ट आ जाएगा। मतलब आपको वहाँ पर डंडा जैसा मतलब कहा जाएगा। देख सकते हैं कि ये एडिंग पिक्सल मतलब जो जो ब्लर हैं, जो जो मतलब कि सब ये करेगा। देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं कि ये बिफोर और आफ्टर देख सकते हैं इसमें पिक्चर में कितना स्मूथ ही कर देता है, मतलब कि अच्छा ट्यून अच्छा टोन कर देता है। देख सकते हैं पहले ये, ये बिफोर और बाद में देख सकते हैं कि फेस को जो है कितना स्मूथ करता है। तो मतलब इस तरीके से ये एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। बस और कुछ करना है नहीं, इतना ही बस ये डंडी इधर से लेफ्ट से राइट घुमाना है बस आपको। तो बस ऊपर से डाउनलोड ऑप्शन है, उसके बाद सीधा डाउनलोड कर दीजिए, गैलरी में चला जाएगा। बस इतना ही करना है। ये एप्लीकेशन बहुत ही सिंपल तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। देख सकते हैं डन हो गया, सेव टू गैलरी, बस इतना ही कर। ये भी एप्लीकेशन फ्रेंड्स Lensa करके है, आप कौन कौन जानते हैं। इसमें बैकग्राउंड इन्हेंस कर सकते हैं, फोरग्राउंड इन्हेंस कर सकते हैं, फोटो को मतलब किसी भी तरीके को आप बहुत इजी तरीके से इन्हेंस मतलब एकदम अच्छा फोटो बना सकते हैं। मोबाइल का एप्लीकेशन है फ्रेंड्स। इसमें आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, मतलब बहुत ही सिंपल तरीका है। बस आपको इसमें भी थोड़ा नेट चाहिए, मतलब कि आपको नेट के थ्रू ही आप फोटो को इन्हेंस कर सकते हैं। तो मैं बताता हूँ आपको सिंपल तरीके से मतलब किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है फ्रेंड्स। ये एप्लीकेशन में देख सकते हैं फ्रेंड्स कैसे किस तरीके के इमेज मिल जाएंगे आपको। देख सकते हैं कि मैजिक अवतार है, इसमें आप मैजिक अवतार कर सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं कि सेल्फी को मतलब कि मैजिक करेक्शन कर सकते हैं किस तरीके से, मतलब वही इसमें भी डंडा इधर से उधर घुमाने पे आपको क्लियर फोटो मिल जाता है। देख सकते हैं अनलॉक your creativity देख सकते हैं। इसके बाद ओरिजिनल स्पेशल इफेक्ट और फिल्टर, मतलब बहुत सारे इसमें फिल्टर मिल जाएंगे। उसके बाद देख सकते हैं कि बैकग्राउंड और मतलब कि makeup the sky look epic, मतलब ये सब आप बहुत सारी चेंज कर सकते हैं इसमें। बहुत ही देख सकते हैं कि बैकग्राउंड टूल्स हैं इसके अंदर, तो बहुत ही प्ले स्टोर पर मिल जाता है आपको ये। मतलब कि देख सकते हैं यहाँ पर Lensa Lensa फ़ोटो करके मतलब आपको प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करना है।
तो यूज़ करना मैं बताता हूँ आपको। देख सकते हैं कि मैंने पहले भी फ़ोटो अपने कुछ ब्राइटनेस कर रखे हैं। तो जस्ट जैसे एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे तो आपको गैलरी पर ले जाएगा। देख सकते हैं मैंने एक फ़ोटो मेरा इंपोर्ट किया, मतलब कि जो पुराना सा फ़ोटो है, मतलब देख सकते हैं कि यहाँ पर इंपोर्ट करते ही मतलब कि थोड़ा सा टाइम लेगा ये आपको। थोड़ा सा टाइम लेने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर ये फ़ोटो मेरा इसके एप्लीकेशन में आ गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ ऊपर आपको दिखाई देंगे फोरग्राउंड, बैकग्राउंड और मतलब ऑटो एडजस्ट है। देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑटो एडजस्ट करेंगे तो वो तब भी मतलब फ़ोटो को मतलब जो है मतलब वो उस उसमें कर सकता है। देख सकते हैं इसके बाद यहाँ पर एक्सपोजर आप कितना चाहें उतना फ़ोटो पे ऊपर बढ़ा सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट बढ़ा सकते हैं। इसके बाद इसमें देख सकते हैं सिचुएशन, ये वाइब्रेशन, ये सब शार्पनेस, ये सब आप फोटो में बढ़ा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि इफेक्ट में जैसे जाएंगे तो आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर दुनिया भर के इफेक्ट हैं। मतलब सबसे पहले तो एडजस्ट पे बताता हूँ। एडजस्ट पे जैसे देख सकते हैं कि फोरग्राउंड, फोरग्राउंड मतलब आपको एक्सपोजर अपने फोटो के आगे आगे दे, देना है तो देख सकते हैं। फोरग्राउंड मतलब फोटो के आगे, फोटो के पीछे नहीं, फोटो के आगे जैसे कंट्रास्ट जैसा जो भी देना चाहें आप यहाँ से सिचुएशन सब चीज़ दे सकते हैं। मतलब फोटो को जितना आ, काला धुंधला जितना भी है ब्राइट करना चाहें कर सकते हैं। उसके बाद आप आते हैं बैकग्राउंड पे, ये देख सकते हैं बैकग्राउंड पे जैसे मतलब कि एक्सपोजर बैकग्राउंड पे आएगा आपके फोटो पे कुछ नहीं असर आएगा। तो ये एप्लीकेशन भी देख सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं और सबसे पहली बात तो मतलब आप इसमें आप चाहें तो जैसे जनरल पे रहेंगे तो ऑटो एडजस्ट पे मतलब फ़ोटो जो है अपने हिसाब से कर देगा। जो मतलब कि देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे और भी इसमें फंक्शन है। आप नॉर्मली बस इतने ऑटो एडजस्ट पे ये फोटो ऑटोमेटिक आप ब्राइट कर सकते हैं, बस कुछ नहीं है। उसके बाद सेव कीजिए, सेव करने के बाद गैलरी पे चला जाएगा। तो बहुत ही सिंपल तरीके का एप्लीकेशन है। थोड़ा नेट चाहिए, मतलब कि अभी ये एप्लीकेशन यूज़ करने के लिए आपको थोड़ा सा नेट चाहिए तो, तो मतलब कि सिंपल तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये है आखिरी मतलब जो मतलब आपको बताऊंगा कि मतलब मिंट ऑल करके एप्लीकेशंस है, किस तरीके से मतलब इस पर भी आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोटोओं को बहुत ही सिंपल तरीके से मतलब इन्हांस कर सकते हैं। तो मतलब मैं दिखाता हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप क्या क्या इनमें फीचर्स हैं। बहुत ही यूज़ करना बहुत ही सिंपल तरीके का एप्लीकेशन है। चलते हैं फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं दिखाता हूँ। ये एप्लीकेशन देख सकते हैं, इसमें भी आपको फ़ोटो देख सकते हैं कि मतलब बिफोर और आफ्टर में क्या डिफरेंस है। मतलब जो इमेज इमेजेस में मतलब कि आपको दिखाई देगा, मतलब कि इसमें बहुत सारे फंक्शंस हैं। मिंट और मिंट ऑल करके एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर है। मतलब जो यहाँ से आपको मैं स्क्रीन स्क्रीनशॉट जो इसके जो है मैं दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं कि आप भी इसको यूज़ करने बहुत ईजी तरीके से कर सकते हैं। जैसा मैं आपको ओपन करता हूँ तो ओपन करने पे ही देख, देख सकते हैं कि इसका अपली इसका जो है मतलब कि इंटरफेस ऐसा आता है जैसा ओपन में देख सकते हैं कॉमिक स्टाइल, उसके बाद photo Enhancer, ये बस इनको टिक लगाएंगे तो अंदर गैलरी में ले जाएगा। उसके बाद रिस्टोर ओल्ड फोटो देख सकते हैं, ओल्ड फोटो को रिस्टोर कर सकते हैं, पेंट फोटो को पेंट जैसा भी बना सकते हैं, कलराइज है। उसके बाद रिपेयर स्क्रैच मतलब जो पुराने फटे फुटे टूटे फूटे फ़ोटो हैं उनको भी ये मतलब कि रिपेयर करके देता है। तो अब बात करते हैं कि यहाँ पर जाते हैं फोटो इन्हेंसर का बात बात कर रहे हैं तो देख सकते हैं जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा गैलरी पे ले जाएगा फ्रेंड्स, आपको भी गैलरी में ले जाएगा। यहाँ से फ़ोटो उठाना है मतलब कि देख सकते हैं मैं यहाँ से एक कोई सा भी मतलब कि फ़ोटो उठाता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने ये वाला फ़ोटो उठाता हूँ और इसको ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद थोड़ा सा ये टाइम लेगा लोडिंग होने में, जो देखते हैं कि मतलब आपको लोडिंग होने के बाद मैं दिखाता हूँ कि मतलब कितना फ़र्क आता है इसमें। देख सकते हैं ये कंप्लीट हो जाने में, ये देखिए फ़ोटो आ गया है गैलरी पर। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसा अभी स्मूथ ये इसमें भी वही वही सिस्टम वही है, देख सकते हैं कि यहाँ पर। और ये जो जूम फोटो करके देखेंगे तो देख सकते हैं इसका जूम फोटो में कितना मतलब फ़र्क कर देता है, देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर में। ये या नीचे यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये देख सकते हैं दो नीचे चिन्ह दिए हैं, इसमें से आप देख सकते हैं पूरा फोटो को भी कर सकते हैं। ये मैंने फेस को दिखाने के लिए मतलब आपको किया, देख सकते हैं इतना डिफरेंस है मतलब कि ये एप्लीकेशन से भी फोटो एनहेंस कर सकते हैं। उसके बाद सीधा नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, जस्ट इसको क्लिक कीजिए, डाउनलोड करके मतलब कि फोटो फोटो एप्लीकेशन के मज़े लीजिए फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल तरीके से मतलब कि लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये तीन तीन एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं। बस थोड़ा सा इंटरनेट के मतलब दो एप्लीकेशन इंटरनेट से चलते हैं। ये डाउनलोड करने के बाद आप समझ जाएंगे मतलब कितना फ़ोटो इन्हेंस करना चाहते हैं आप, उतना करिए, जितना चाहे उतना फ़ोटो कीजिए। मतलब कि बहुत ही छोटा सा एप्लीकेशन, छोटे से एप्लीकेशन, सिंपल एप्लीकेशन से वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स, थैंक्स।